हेलो फ्रेंड, बनारसी किचन में आपका स्वागत है। आज की हमारी रेसिपी है करेला और आलू की कलौंजी। आज हम करेला और आलू की कलौंजी बनाना बताऊंगी। चलिए शुरू करते हैं बनाना। यहाँ हमने करेला और आलू ली हूँ, जिसको हमने दो से तीन बार पानी से वॉश कर ली हूँ और वॉश करने के बाद आलू को छील ली हूँ और करेले को भी हम छीलेंगे। करेले के केवल ऊपर वाले पार्ट को हल्का हल्का हम छीलेंगे, पूरा अच्छी तरह नहीं छीलेंगे, बस ऊपर वाला जो पार्ट फेंका हुआ है बस उसी को हम छील लेंगे छिलनी की सहायता से। इसी तरह हम बाकी के भी करेले को छील लेंगे, बस हल्का हल्का छीलना है हमको। इस तरह हमने यहाँ पे कर पूरे करेले को ऊपर से छिलका निकाल दी हूँ। आप देख सकते हो बस हमने ऊपर वाले पार्ट को हल्का हल्का छिलका निकाला हुआ है। फिर आलू को भी हम यहाँ बीच से कट कर लेंगे, केवल दो पार्ट में हम डिवाइड करेंगे। सारे आलू को इसी तरह दो पार्ट में हम डिवाइड कर लेंगे। फिर यहाँ पर मैं लूँगी एक कुकर और उसमें एक गिलास पानी डालकर और यहाँ पे हम करेला को बॉयल करेंगे। केवल एक सीटी आने तक ही हम करेला को बॉयल करेंगे। जब एक सीटी आ जाएगा तो गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और अपने आप ठंडा होने देंगे। यहाँ पर हम एक सीटी ले लेती हूँ, फिर इसको अपने आप ठंडा होने दूँगी। इसको खोलेंगे नहीं, अपने आप ठंडा होने देंगे। अपने आप जब ठंडा हो जाएगा तब हम इसको खोलेंगे। यहाँ पे एक सीटी हो चुकी है, इसको मैं खोल लेती हूँ। यहाँ पे हमारे करेले एक सीटी से अच्छे से बॉयल हो चुकी है और इसको हम एक छन्नी में निकाल लेंगे सारे करेला को और इसको हम थोड़ा ठंडा होने देंगे। जब तक मेरा करेला थोड़ा ठंडा होगा तब तक हम चलिए मसाले बना लेते हैं। कलौंजी बनाने के लिए यहाँ पे हमने कुछ मसाले ली हूँ, जहाँ पे हमने खड़ा धनिया, साबुत धनिया ली हूँ और राई ली हूँ और मंगरेला ली हूँ और यहाँ पे हमने सौंफ ली हूँ और हमने यहाँ पे जीरा भी ली हूँ और मेथी दाना ली हूँ और लाल मिर्च खड़ा जो साबुत लाल मिर्च ली हूँ। इन सारी चीज़ों को हम एक साथ रोस्ट कर लेंगे। सारे मसालों को हम लो फ्लेम पर ही रोस्ट करेंगे, हाई फ्लेम पे बिल्कुल नहीं रोस्ट करेंगे, नहीं तो कच्चा भी रह जाएगा और मसाले हमारे जल जाएंगे, इसका स्वाद बिल्कुल नहीं अच्छा लगेगा। इसलिए हम इसको लो फ्लेम पर ही रोस्ट करेंगे। जब तक हमारे मसाले अच्छे से रोस्ट नहीं हो जाएंगे तब तक हम इसको लो फ्लेम पर ही रोस्ट कर लेंगे। हमारे यहाँ पे मसाले रोस्ट हो चुकी है, इसको ठंडा कर लेंगे। ठंडा हो जाने के बाद इसको हम मिक्सर ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड करेंगे। यहाँ पर मैं ली हूँ मिक्सर ग्राइंडर और सारे मसाले इसमें डाल देती हूँ और डालने के बाद इसको हम ग्राइंड कर लेते हैं। यहाँ पे हम बिल्कुल दरदरा ही ग्राइंड करेंगे। यहाँ पे हमने बिल्कुल दरदरा ही ग्राइंड की हूँ, आप देख सकते हो। और इसको हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ सारे मसाले को। यहाँ पे मैं सारे मसालों को एक प्लेट में निकाल ली हूँ, आप देख सकते हो। हमने इसको थोड़ा दरदरा ही इसको ग्राइंड की हूँ, बिल्कुल बिल्कुल बारीक नहीं पीसी हूँ। यहाँ पे हमारे करेला भी ठंडा हो चुकी है, इसको एक बाउल में निकाल लेती हूँ। और सारे करेले को हम बीच से चीरा लगाकर हम इसका अंदर से बीज निकाल लेंगे।
इस तरह बीच से हम चीरा लगाएँगे और इसके अंदर से सारे बीज निकाल लेंगे। इसी तरह से बाकी के करेले का भी बीज हम निकाल लेंगे। इसके बीज को हम फेंकेंगे नहीं, इसका भी हम इस्तेमाल करेंगे। आगे हम बताएँगे इसके बीज का कैसे इस्तेमाल करना है। फिर यहाँ पे हम लेंगे मसाला। यहाँ पे हमने थोड़ा ज़्यादा मात्रा में मसाला बनाई हूँ, इसलिए पूरा मसाले नहीं लूँगी। हम यहाँ पे आधा मसाला लूँगी। आधा मसाला आप कभी भी बना सकते हैं इसका कलौंजी, इसलिए यहाँ पे हम आधा मसाले लेने के बाद फिर इसमें हम ऐड करेंगे टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी पाउडर आधा टेबल स्पून। फिर इसी में ऐड करेंगे हींग। फिर नमक इस्तेमाल करूँगी मैं यहाँ पे स्वाद अनुसार। फिर इसको हम मिक्स कर लेंगे। सारे मसाले मिक्स हो जाने के बाद फिर इसमें हम लेमन जूस डालेंगे। फिर इसको भी हम मिक्स कर लेंगे। लेमन जूस की जगह आप खटाई भी डाल सकते हैं। इसको मिक्स हो जाने के बाद फिर इसमें हम अदरक, लहसुन और हरे मिर्च का पेस्ट डाल रही हूँ। इसको भी डालकर हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स हो जाने के बाद हम करेला में इसको भरेंगे। यहाँ पे हमारे सारे मसाले मिक्स हो चुकी है और यहाँ पे हम करेला को लेंगे और उसके बीच में जो हमने चीरा लगाए थे उसमें सारे स्टफिंग को भर देंगे। इसी तरह हम बाकी करेले में भी भर देंगे। सारे करेले में हम जब मसाला भर लेंगे तब मेरा थोड़ा मसाला बच जाएगा, तो हम उस मसाले को हम आगे इस्तेमाल करेंगे। आगे हम आपको बताएंगे इस मसाले का कहाँ इस्तेमाल करना है। यहाँ पे हमारे इतने मसाले बचे हुए हैं, मैं आगे आपको बताऊंगी कि इसका इस्तेमाल हम कहाँ करेंगे। पहले तो हम यहाँ पे लेंगे एक कढ़ाई और उसमें डालेंगे दो टेबल स्पून कुकिंग ऑयल और गैस के फ्लेम को ऑन कर देंगे और तेल को हीट होने देंगे। जब अच्छे से तेल हमारा हीट हो जाए तो फिर इसमें हम आलू को डाल देंगे। आलू को डालने के बाद इसको हम दो मिनट तक चलाते हुए कुक कर लेंगे। दो मिनट जब कुक हो जाए तो इसमें हम डालेंगे नमक। यहाँ पे मैं नमक ले रही हूँ स्वाद अनुसार, थोड़ा सा डालेंगे क्योंकि हमने मसाले में भी नमक डाली हुई है, इसलिए यहाँ पे ज़्यादा नमक हम नहीं डालेंगे। बस जितना हमने आलू ली है उसी हिसाब से हम नमक डालेंगे। यहाँ पर नमक डालने के बाद भी चलाते हुए दो मिनट तक कुक कर लेंगे। फिर उसके बाद उसको हम कवर करेंगे। यहाँ पर हमने आलू को दो मिनट तक कुक कर ली हूँ। फिर इसके बाद इसको हम कवर कर कर दो मिनट तक इसको कवर कर कर पकाएंगे। इसी तरह हम तीन से चार बार पकाएंगे। दो मिनट के लिए कवर करेंगे, फिर उसको खोल कर चला लेंगे, फिर इसके बाद कवर करेंगे, फिर इसको खोल कर चलाएंगे। इसी तरह हम तीन से चार बार ऐसे ही करेंगे ताकि हमारा आलू अच्छे से पक जाए।
इसी तरह करते हुए हमने तीन से चार बार इसको कुक कर ली हूँ और फिर इसको चलाते हुए हम कुक करेंगे दो मिनट तक। और यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही कम तेल में और यहाँ पे आलू में भी अभी भी एक टेबल स्पून के बराबर ऑयल बचा हुआ है। नमक के साथ पकाने से आलू बहुत ही जल्दी कुक हो जाती है। आप यहाँ पे आप देख सकते हो कि आलू आधा से ज़्यादा कुक हो चुकी है। हमारे आलू आधा पक चुके हैं। अब फिर इसमें हम ऐड कर देंगे मसालों से भरा हुआ करेला, जो हमने मसाले भरे हुए थे कलौंजी मसाला करेले में, उसको ऐड कर देती हूँ। और सारे करेले डालने के बाद इसको हम चलाते हुए दो मिनट तक कुक करेंगे। फिर उसके बाद हम कवर कर कर इसको दो मिनट तक पकाएँगे। पहले तो इसको ढक देते हैं। इसको ढककर हम दो मिनट तक कुक कर लूँगी मैं। यहाँ पर दो मिनट हो चुकी है और हम यहाँ पे प्लेट को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद इसको हम इसी तरह चलाते हुए दो मिनट तक कुक कर लेंगे। दो मिनट के बाद फिर इसमें हमने जो करेला का बीज निकाली हुई थी उसको डाल दूँगी। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही कम तेल लगा हुआ है। फिर इसमें हमने जो करेले का बीज निकाली हुई थी उसको डाल देती हूँ। और उसके साथ जो हमने मसाला हमारा जो बचा हुआ था कलौंजी मसाला, उसको भी इसमें ऐड कर देती हूँ। उसके बाद इसको चलाते हुए दो मिनट तक हम और यहाँ पे कुक कर लेंगे। यहाँ पे हमने कलौंजी को दो मिनट तक और कुक कर ली हूँ और यहाँ पे हमारा आलू और करेले का कलौंजी बनकर रेडी हो चुका है। इसको हम दूसरे प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। यहाँ पे हमने कलौंजी को दूसरे प्लेट में ट्रांसफ़र कर ली हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया हमारी कलौंजी बनकर रेडी हो चुकी है। खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। यहाँ पे मैं यहाँ पे इसको तोड़कर भी दिखा रही हूँ। बहुत ही अच्छे से हमारे आलू भी कुक हो चुकी है और करेला तो वैसे भी कुक हो चुकी है क्योंकि हमने करेले को बॉयल की थी। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे से कुक हुई है और खाने में भी बहुत ही बढ़िया लगती है। आलू की भी कलौंजी बहुत ही टेस्टी लगती है और करेला का तो लगता ही है, लेकिन आलू का भी बहुत ही टेस्टी कलौंजी लगता है। आप दोनों एक साथ ज़रूर बनाइएगा आप अपने घर में, आपके घर में भी लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। और यदि मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।